Hey guys, welcome to my YouTube channel study with Devbhoomi. Friends, आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे उत्तराखंड जिलेवार अध्ययन पार्ट थ्री। उत्तराखंड जिलेवार अध्ययन में हमने पहले बागेश्वर को देखा था, इसमें हमने दो वीडियो बना दी हैं, ये तीसरी वीडियो है आज, ठीक है। इसमें आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी बागेश्वर जनपद की। तो अगर आपने वो दो वीडियो नहीं देखी हैं तो पहले उन दो वीडियो को देख लीजिए, उसके बाद ये तीसरी वीडियो आप देखना। इसमें आपको तीनों वीडियो में बागेश्वर के बारे में संपूर्ण जानकारी मिलेगी। इन दोनों वीडियो का लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना ख़राब करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस देखिए, जो बागेश्वर उत्तराखंड जिलेवार अध्ययन पार्ट वन आया था, उसमें हमने बागेश्वर में देखा था बागेश्वर का राजनीतिक प्रशासनिक ढांचा, ठीक है, हमने इसमें ये देखा था। उसके बाद इसमें विधानसभा क्षेत्र, तहसील, ब्लॉक, बागेश्वर की कुल जनसंख्या, बागेश्वर की दस की वृद्धि, बागेश्वर का लिंगानुपात, बागेश्वर का जनघनत्व, बागेश्वर की औसत साक्षरता, ठीक है, ये फर्स्ट पार्ट में था, ठीक है। बागेश्वर की भौगोलिक स्थिति भी फर्स्ट पार्ट में थी, ठीक है। अगर ये किसने वीडियो नहीं देखी है पहले दूसरा पार्ट, तो पहले आप वो देख लें, उसके बाद थर्ड पार्ट देखें। तो पहले पार्ट में फिर बागेश्वर का इतिहास था, ठीक है। उसके बाद हमने शुरू करा था दूसरा पार्ट, जिसमें हमने बागेश्वर की नदियाँ डिस्कस की थी, जिसमें कोशी नदी सबसे महत्वपूर्ण थी, ठीक है, कोशी नदी सबसे महत्वपूर्ण थी। उसके बाद सरयू नदी, ठीक है, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसके बारे में हमने कंप्लीट डिस्कशन किया था, ठीक है। सरयू से पनार नदी मिलती है काकरी घाट में, ये काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट है यहाँ से, ठीक है। वो उत्तराखंड का बोधगया कहलाता है काकरी घाट। तो ये हमने दूसरे पार्ट में डिस्कस करा था। दूसरे पार्ट में हमने कहाँ तक डिस्कस करा था गाइस, वो देख लेते हैं। ग्लेशियर, बागेश्वर का ग्लेशियर, ये ये दूसरी वाली वीडियो में था गाइस। जितने भी बागेश्वर के ग्लेशियर हैं वो सब हमने दूसरे पार्ट में डिस्कस किए थे, ठीक है। बागेश्वर के दर्रे, ये भी हमने दूसरे पार्ट में डिस्कस किए थे, जिसमें दर्रों में ट्रेल जो पास है वो सबसे महत्वपूर्ण है, जो काफ़ी पूछा भी गया है, ठीक है। तो ये हमने यहाँ तक कर लिया था। तो आज हम लोग पढ़ेंगे बागेश्वर जनपद के प्रमुख पर्यटक स्थल, तो जिसमें सबसे महत्वपूर्ण है कौसानी, क्योंकि यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन गाइज पूछे जाते हैं कौसानी से, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन बनता है कि कौसानी का पुराना नाम क्या है। तो कौसानी का पुराना नाम है बलना, ठीक है। कौसानी का पुराना नाम क्या है गाइज? बलना। बात आती है कौसानी का नाम क्यों पड़ा, तो देखिए कौसानी का नाम कौशिक मुनि थे, ठीक है, तो उनकी तपस्थली होने के कारण जो है कौसानी इसका नाम पड़ा था, ठीक है। इसका पुराना नाम बलना था, लेकिन कौशिक मुनि की तपस्थली होने के कारण इसका नाम क्या पड़ गया, कौसानी। कौसानी पूछ लेता है कि किस पहाड़ी पर बसा हुआ है, तो ये पिंगनाथ पहाड़ी पर बसा हुआ है, ठीक है। किस पर बसा हुआ है ये? पिंगनाथ पहाड़ी पर बसा हुआ है।
अगला पॉइंट है देखिए इसमें, कुमाऊं का गहना किसे कहते हैं? तो देखिए कुमाऊं का गहना कहते हैं कौसानी को, ठीक है, किसको कहते हैं? कौसानी को। और उपनाम क्या है? भारत का स्विट्ज़रलैंड किसको कहते हैं? तो ये कहते हैं कौसानी को। देखिए जब उन्नीस सौ उनतीस में महात्मा गांधी ने कौसानी में जब बारह दिन प्रवास किया था, क्वेश्चन यहीं से पूछ पूछता है कि कौसानी में कब महात्मा गांधी ने प्रवास किया था, तो पहला पॉइंट ये बन जाता। फिर कितने दिन निवास किया था? तो बारह दिन उन्होंने प्रवास किया था। यहीं पर महात्मा गांधी जी द्वारा जो है यंग इंडिया पुस्तक लिखी गई थी। जीके में पूछा जाता है कि यंग इंडिया पुस्तक किन की है, तो महात्मा गांधी की। तो उन्हीं के एक लेख में कौसानी को भारत का स्विट्ज़रलैंड कहा गया है। देखिए एक महत्वपूर्ण फैक्ट है ये याद रखना कि कौसानी के संस्थापक जो है वो रैमजे को माना जाता है, ठीक है। क्वेश्चन पूछता है इस तरह से, अगर पूछता है इनमें, ठीक है, तो आपको रैमजे लगाना है। अगला है, महात्मा गांधी ने कौसानी में गीता की भूमिका अनासक्ति योग पुस्तक लिखी थी, ठीक है। कौसानी में स्थित अनासक्ति आश्रम को गांधी आश्रम भी कहा जाता है, या गांधी आश्रम पूछ ले वो या अनासक्ति आश्रम पूछ ले कहाँ पर स्थित है, तो आपको बागेश्वर या कौसानी लगाना है, ठीक है। कौसानी बागेश्वर। कौसानी किस नदी के संगम पर स्थित है? तो कोसी प्लस गरुड़ गंगा संगम पर स्थित है कौसानी। एक एक पॉइंट गाइज काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, लक्ष्मी आश्रम काफ़ी महत्वपूर्ण है गाइज, ठीक है। सबसे पहले इसकी स्थापना पूछी जाती है तो उन्नीस सौ इकतालीस में इसकी स्थापना हुई थी। देखिए कहीं कहीं आप वेबसाइट में देखेंगे देखेंगे ना, सर्च करेंगे तो आपको उन्नीस सौ अड़तालीस मिलेगा कहीं कहीं, ठीक है, उन्नीस सौ अड़तालीस मिलेगा, तो लेकिन आपको उन्नीस सौ इकतालीस ही क्लिक करना है। इसके इस लक्ष्मी आश्रम की संस्थापक कौन थी? तो सरला बहन। इनका उपनाम क्या है? कैथरीन हाइलामाइन। स्थान की बात करें लक्ष्मी आश्रम तो ये कौसानी में स्थित है। इसका उद्देश्य पूछता है तो उद्देश्य था इसका महिलाओं को आत्मनिर्भर व जागरूक बनाना, ठीक है। तो ये लक्ष्मी आश्रम के बारे बारे में कुछ महत्वपूर्ण बात, बात थी। उसके अलावा था अनामय आश्रम, ठीक है, अनामय आश्रम तो ये भी कौसानी में है। भकोट नामक स्थान ये भी कौसानी में है गाइज। पिनाकेश्वर महादेव, ठीक है, ये कहाँ पर है? तो ये भी कौसानी में है। ये भी वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है पिनाकेश्वर महादेव। उसके अलावा देखिए सुमित्रा नंदन पंत जी की जन्मस्थली भी कौसानी है, ठीक है। सुमित्रा नंदन पंत संग्रहालय कहाँ पर है? आपको पता ही है, सुमित्रा नंदन पंत जी से एक ना एक क्वेश्चन यूके ट्रिपल एस सी जरूर पूछता है। यहाँ संग्रहालय पंत जी के जन्म स्थान पर बना हुआ है, तो सुमित्रा नंदन पंत संग्रहालय कौसानी में है गाइस, ठीक है, कौसानी बागेश्वर में। और ये संग्रहालय जो है पंत जी का जो जन्म स्थान है वहीं पर बना हुआ है। सास बहू का खेत, ठीक है, सास बहू का खेत ये एक पर्यटक स्थल है जो बागेश्वर में स्थित है गाइस, ठीक है। कहाँ पर स्थित है ये? बागेश्वर में स्थित है। अगला है महत्वपूर्ण विजयपुर व्यू पॉइंट, ये भी बागेश्वर में है। उसके अलावा देखिए चाय बागान कोशी में, कौसानी में भी स्थित है, वो आगे देखेंगे एक्स्ट्रा पॉइंट में।
बागेश्वर जनपद के प्रसिद्ध मंदिरों की बात करें, ठीक है, प्रसिद्ध मंदिरों की बात करें तो सबसे पहले कौन सा आता है? कोट भ्रामरी मंदिर। कौन सा आता है? कोट भ्रामरी मंदिर, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है गाइस, ठीक है, कोट भ्रामरी मंदिर। तो ये जो तेली हाट है बागेश्वर का तेली हाट, अगर आपको जनपद पूछता है तो आपको इस तरह से देगा बागेश्वर, चमोली, पिथौरागढ़ या अल्मोड़ा। लेकिन अगर वो स्थान का नाम दे देता है इस तरह से तो आपको याद रखना तेली हाट एक जगह है बागेश्वर में, वहाँ पर स्थित है कोट भ्रामरी मंदिर, ठीक है। और प्राथमिक देवता इसमें देखिए भ्रामरी देवी किनको कहा जाता है? दुर्गा माँ को। और दूसरी कौन सी है यहाँ पे? नंदा देवी। तो पूछ लेगा कि भ्रामरी देवी किसको कहा जाता है, तो दुर्गा माँ है, ठीक है। उसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है कोट भ्रामरी देवी मंदिर से कि कोट भ्रामरी देवी कत्यूरियों की अधिष्ठात्री देवी थी, ठीक है। क्वेश्चन आएगा कि कत्यूरियों की अधिष्ठात्री देवी कौन थी, तो आपको क्लिक करना पड़ेगा कोट भ्रामरी देवी। गाइस देखिए, आप अगर जिलेवार अध्ययन वाले पार्ट देख रहे हैं ना तो आप कॉपी पेन लेके बैठे और एक एक पॉइंट को आप नोट करते चलें। जब आप नोट करेंगे तो आपको अधिकतर चीज़ें वैसे ही याद हो जाएंगी। सबसे महत्वपूर्ण है वैद्यनाथ मंदिर, ठीक है, वैद्यनाथ मंदिर तो गोमती नदी, गोमती नदी तट तट पर गाइस ये स्थित है। अगर संगम पूछेगा वो तो गोमती प्लस गरुड़ संगम पे है, ये दोनों पॉइंट आपने याद रखने हैं, ठीक है। तो ये मंदिरों का समूह है, बैजनाथ जो है ये मंदिरों का समूह है। बैजनाथ मंदिर का जो निर्माण कराया था ये कत्यूरी शासकों ने कराया था गाइस, ठीक है। और बैजनाथ कत्यूरियों की दूसरी राजधानी बनी थी, ठीक है। तो संगम आपको पता ही चल गया, संगम किस संगम पर है बैजनाथ, गोमती प्लस गरुड़। बैजनाथ का अगर पुराना नाम पूछ लेता तो आपको क्लिक करना है कार्तिकेयपुर, ठीक है। बैजनाथ का पुराना नाम क्या है? कार्तिकेयपुर। बैजनाथ के मुख्य मंदिर जो है तो इसमें जो मूर्ति है, ठीक है, ये आदमकद पार्वती जी की मूर्ति स्थापित है। देखिए इस वर्ड का मुझे मतलब पता नहीं है, आदमकद, ठीक है, आदमकद पार्वती की मूर्ति स्थापित है, जो कांस्य कांस्य की जो, ठीक है, ये कांस्य की बनी हुई मूर्ति है। अगला है पॉइंट, बैजनाथ को भारत सरकार की, याद रखेंगे, किस पूछ सकता है किस योजना के तहत जोड़ा गया था, तो बैजनाथ को भारत सरकार की स्वदेश दर्शन योजना के तहत शिव हेरिटेज सर्किट से जोड़ा गया था, ठीक है, शिव हेरिटेज सर्किट से जोड़ जोड़ा गया था स्वदेश दर्शन योजना के तहत। तो ये ये वाले जो पॉइंट है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है गाइस। एक महत्वपूर्ण फैक्ट है गाइस कि अल्मोड़ा के राजा जो बालो कल्याण चंद थे, थे ठीक है, उन्होंने पंद्रह सौ पैंसठ में बैजनाथ मंदिर पर कब्जा किया था। ये पॉइंट आप अच्छी तरह से अपने ध्यान में रखेंगे। उत्तराखंड की प्रथम झील, ठीक है, जो उत्तराखंड की प्रथम कृत्रिम झील है, उत्तराखंड की प्रथम कृत्रिम झील है वो बैजनाथ में बनाई गई है, ठीक है, कब? 2016 में। ये point very very most important है गाइस, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला।
उसके अलावा भद्रकाली मंदिर, श्री हरू मंदिर और कमेड़ी मंदिर ये बागेश्वर में स्थित हैं। उसके अलावा चंडी का मंदिर ये भी बागेश्वर में है, लेकिन पूछ लेगा किस पर्वत पर स्थित है, तो ये बिलेश्वर पर्वत पर स्थित है। उसके अलावा बाघनाथ मंदिर है गाइस, ठीक है, बाघनाथ मंदिर है, ये भी काफ़ी पूछा जाता है जो बागेश्वर में है। सोलह सौ दो में, ठीक है, सोलह सौ दो में लक्ष्मी चंद ने इस मंदिर का जीर्णोद्धार कराया था, जीर्णोद्धार कराया था। ये पॉइंट पूछ सकता है कि चंद वंश के किस शासक ने बागनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार कराया था, तो लक्ष्मी चंद ने, और डेट आप याद रखेंगे। गाइस देखिए मैं आपको जिस तरह से वो क्वेश्चन पूछेगा वो वैसे ही मतलब दोनों तरह से आपको बताता चल रहा हूँ, ठीक है। ये वाला पेज जो है थोड़ा सा ब्लर हो गया था गाइस, तो इसमें थोड़ा सा आप देख लेना। बागेश्वर जनपद के प्रमुख मेले, तो सबसे पहला आता है उत्तरायणी मेला, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट मेला है ये, और ये कुमाऊं क्षेत्र का सबसे बड़ा मेला है। क्वेश्चन पूछता है कि कुमाऊं क्षेत्र का सबसे बड़ा मेला है, तो आपको उत्तरायणी मेला क्लिक करना है। अगला है देखिए चौदह जनवरी पूछ लेगा कब होता है ये मेला, या तो चौदह जनवरी देगा ऑप्शन में, अगर दिवस के हिसाब से देगा तो मकर संक्रांति के दिन, ठीक है। सरयू, गोमती और अदृश्य सरस्वती नदी के संगम पर ये मेला लगता है। पूछ लेगा कि पहले उत्तरायणी मेले को किस नाम से जाना जाता था, तो पहले उत्तरायणी मेले को नौ लाख की उत्तरायणी कहा जाता था। तो ये पॉइंट काफ़ी महत्वपूर्ण है गाइज। देखिए जो ई सैरमन ओकले हैं, ठीक है, उत्तरायणी मेले का जिक्र जो है वो होली हिमालय पुस्तक में मिलता है इनकी, ई सैरमन ओकले, ठीक है। उत्तरायणी मेले का जो जिक्र मिलता है ये होली हिमालय पुस्तक में मिलता है, और होली हिमालय पुस्तक उन्नीस सौ पाँच में प्रकाशित प्रकाशित होती और ये ब्रिटिश लेखक ई सैरमन ओकले की है, ठीक है। इसमें सबसे उत्तरायणी मेले को सबसे बड़ा मेला बताया गया है, इसलिए ये पुस्तक काफ़ी महत्वपूर्ण है, होली हिमालय पुस्तक। और होली हिमालय पुस्तक पूछी भी गई है कि किसकी है ये, ठीक है, तो ई सैरमन ओकले की है। जब उन्नीस सौ उनतीस में महात्मा गांधी यहाँ आए थे, ठीक है, उत्तरायणी मेले मेले में, यहाँ के मतलब उत्तरायणी मेले के आसपास, तो यहाँ पे इन्होंने स्वराज मंदिर की भूमि का शिलान्यास शिलान्यास किया था गाइस। तो ये पॉइंट भी आप यहाँ से याद रख लेंगे। उसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट जो काफ़ी पूछा जाता है, तेरह से चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस में, ठीक है, तेरह से चौदह जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस को उत्तरायणी मेले के अवसर पर किसने, बद्रीदत्त पांडे ने, बद्रीदत्त पांडे ने, ठीक है, के नेतृत्व में कूली बेगार प्रथा का जो रजिस्टर था वो सरयू नदी में जो है बहा दिया था और कूली बेगार प्रथा का जो है वो अंत कर दिया था गाइस, ठीक है। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि उत्तरायणी मेले में कौन सा नृत्य किया जाता है, very very most important question है गाइस, तो ये किया जाता है चांचरी नृत्य। उसके अलावा कोट माई का मेला ये कहाँ पर है, तो ये भी बैजनाथ में है गाइस, बैजनाथ बागेश्वर में। पीनाथ का मेला पूछ रखा है तो ये बागेश्वर में है। माँ भद्रकाली का मेला जो लगता है ये सानी उडियार है, यानी सानी गुफा है जो बागेश्वर में है, ठीक है, सानी उडियार के पास लगता है बागेश्वर में। अगला है मूल नारायण का मेला, तो ये शिखर पर्वत बागेश्वर में लगता है, शिखर पर्वत पर और बागेश्वर में।
बागेश्वर जनपद के कुछ महत्वपूर्ण जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो देख लेते हैं। देखिए महरूणी कस्तूरी मृग अनुसंधान केंद्र है, इसके पीछे काफ़ी कन्फ्यूजन रहता है। कुछ तो पिथौरागढ़ इसको क्लिक मतलब आंसर को क्लिक करते हैं और कुछ जो है बागेश्वर क्लिक करते हैं गाइस। तो देखिए महरूणी कस्तूरी मृग अनुसंधान केंद्र की स्थापना 1977 में हुई। महरूणी एक स्थान है गाइस जो बागेश्वर में पड़ता है और कुछ इसको पिथौरागढ़ में मानते हैं, और ये अनुसंधान केंद्र जो है पिथौरागढ़ बागेश्वर के बॉर्डर पर है गाइस। मैं आपको दिखा देता हूँ। वैसे अगर अब आगे से पूछ लेता है कि महरूणी कस्तूरी मृग अनुसंधान केंद्र कहाँ है, तो आपको बागेश्वरी क्लिक करना है। क्यों, मैं इसकी वजह आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए गाइज, ये है कस्तूरी मृग अनुसंधान केंद्र महरूणी बागेश्वर, ठीक है। ये उत्तराखंड सरकार द्वारा लगाया हुआ बोर्ड है, ये ऐसा नहीं कि हमने अपनी तरफ से कोई मतलब थंबनेल बना दिया है। तो साफ साफ लिखा हुआ है यहाँ पे कस्तूरी मृग अनुसंधान केंद्र महरूणी बागेश्वर में है। तो आप याद रखेंगे महरूणी कस्तूरी मृग अनुसंधान केंद्र जो है वो बागेश्वर में है गाइस। अब मैंने आपको सबूत दिखा दिया, तो अब आप कमेंट के माध्यम से ये ना पूछें कि सर ये पिथौरागढ़ में है, तो भाई आपको पिथौरागढ़ लगाना तो आप लगा सकते हो। अगर ऑप्शन में आपको बागेश्वर नहीं है तो वो इस तरह से दे सकता है कि किसके पास है, तो पिथौरागढ़ के पास इस तरह से दे सकता है। तो गाइज आपको जब भी आप ये क्वेश्चन पूछा जाएगा महरूणी कस्तूरी मृग अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है, तो आपको बागेश्वरी लगाना पड़ेगा। तो गाइज मैंने दिखा दिया आपको महरूणी कस्तूरी मृग अनुसंधान कहाँ है, ठीक है। वो उत्तराखंड सरकार द्वारा लगाया हुआ बोर्ड है, ठीक है, वो हमने अपनी तरफ से नहीं बना दिया। तो स्थापना आपको याद नहीं उन्नीस सौ सतहत्तर में और स्थान महरूणी बागेश्वर है। अगला है गाइस, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि उत्तराखंड से जेल जाने वाले प्रथम स्वतंत्रता सेनानी कौन थे? तो देखिए ये थे मोहन सिंह मेहता। इनका संबंध बागेश्वर जनपद से है और ये जेल कब गए थे? 1921 में, ठीक है। तो आपके दो दो तीन तीन क्वेश्चन यहाँ से कंप्लीट हो गए हैं। जेल जाने वाले मोहन सिंह मेहता कब गए थे? 1921 में, और किस जनपद से इनका संबंध है? तो बागेश्वर से। और उत्तराखंड की प्रथम जेल जाने वाली स्वतंत्रता सेनानी जो थी, जो महिला, वो विष्णु देवी शाह थी, जिनका संबंध भी बागेश्वर जनपद से, यानी दोनों पहली बार जेल गए थे और दोनों बागेश्वर से संबंध रखते थे। अगला है हरिनगर, ठीक है, हरिनगरी चाय फैक्ट्री, ये कहाँ पर है गाइस? ये बागेश्वर में है। उसके अलावा सेवा नाउ नोला है, ये भी बागेश्वर में है। सबसे महत्वपूर्ण कपकोट में भूकंप कब आया था गाइस? तो 27 जुलाई 1966 में आया था। 6.3 6.3 रिएक्टर का ये भूकंप था, ठीक है। और कपकोट में भूस्खलन कब हुआ था? भूकंप पूछे तो 27 जुलाई 1966, और भूस्खलन की बात करता है तो आपको 2010 क्लिक करना है। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन, औषधीय एवं सुगंधित पौध संस्थान यानी सी मैप। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सी मैप तो पंतनगर में भी है, ठीक है, तो पंतनगर वाला अलग है, ठीक है, पंतनगर में भी है जो उधम सिंह नगर में, उधम सिंह नगर में पड़ता है पंतनगर। और एक सी मैप औषधीय एवं सुगंधित पौध संस्थान बैजनाथ बागेश्वर में है, ठीक है। तो गाइज हमने उत्तराखंड जिलेवार अध्ययन में पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री में बागेश्वर जनपद को डिस्कस किया, यानी आपको इन तीनों वीडियो में बागेश्वर जनपद की संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। आपने इससे पहले वाली वीडियो नहीं देखी है पार्ट वन पार्ट टू, तो उनका लिंक हमने इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ क्लिक करके जो है उन वीडियो को देख सकते हैं। गाइज अगर आपको देखियो बिल्कुल मतलब चैनल से जुड़ना है और अपनी तैयारी को बेहतर बनाना है, ठीक है, इसी तरह की तैयारी लेकर चलनी है, तो आप हमारे चैनल Study With Devbhoomi को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो वन परसेंट भी अच्छी लगती है ना गाइस, तो प्लीज़ आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.